एक लोटा पानी, एक बिलपत्र, एक पुष्प, एक चावल का दाना व्यक्ति के निर्णे को बदल देता है महाराज उसका क्या भाव था, उसके किस्मत में कितना दुख लिखा हुआ था उस दुख को केवल उसका एक लोटा पानी उसको सुख की और ले जाता है एक लोटा जल हर समस्चा का हल, तो आपकी जीवन में केशी भी समस्चा हो, केशी भी दूविदा हो, या केशी भी कुछ भी प्रोब्लम से चल रही हो अगर आप एक लोटा जल सुबे सिविलिंग पर जाकर समर्पित करना चालू कर देते ही उसके बाद जीवन में केसी भी समस्या हो भगवान उसको कार देंगे आप में से कितने लोग हैं जो संकर जी को रोध जल चड़ाते हैं रहात उठाईए बहुत बढ़िया रखलो बापीस रखलो बहुत बढ़िया हरार महादेव धन्यवाद बहुत बहुत और आप तो चड़ाओ साथ में अपनी अडोसन और पीछे वाली धडोसन इनको भी कहो कि एक लोटा पानी शीव को चड़ाने में कुछ घटता नहीं है वेसे तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्नोंने सीवलिंग पर एक लोटा जल चड़ाया और अपनी जो मन की कामनाई थी वो भगवान बोले को बताई उसके बाद ऐसा चमातकार हुआ कि उनकी जिन्द की ही बदल गई तो आपको जो भी ऐसा इंसान मिले जो दुखी है परिशान है या कोई समस्या से घिरा हुआ है तो आप उनको जान करें दो कि एक लोटा जल सीवलिंग पर चड़ाना चालू करते हैं तीन दोश मिट जाते हैं पहला वास्तु दूसरा पित्र तीसरा कालसर दोश ये तीन दोश शंकर जी पर एक लोटा पानी चड़ाने से मिट जाते हैं पानी मंदिर का नहीं पानी अपने घर का लेख कर जाओ मंदिर का अगर पानी लिया है एक लोटा तो एक रुपिया दान पेटी में चड़ाओ दो रुपिया चड़ाओ पर अगर मंदिर का लोटा ले रहे हो मंदिर का पानी ले रहे हो मंदिर की बालती ले रहे हो तो हमें फिरी में पानी नहीं चड़ाना हमें एक रुपिया दो रूपिया दान पेटी में डालना है ब्राह्मन देउता के हाथ में देना है गुरुजी हमने आपकी बालती ली गुरुजी हमने ये लोटा लिया गुरुजी हमने पानी लिया ये ब्राह्मन देउता ये आपका गुरुजी का कहना है कि हमें हर रोज एक नियम बनाना है, सुबह उठकर नहा कर सबसे पहला जो काम करना है वो ही एक लोटा जल संकर भगवान की सिवलिक पर चड़ाना है, तो ये काम हमें रोज करना है, ये काम करते ही जैसे कि गुरुजी कहते हैं एक लोटा जल हर समस्या खहल, तो उसी प्रकार अगर आप एक लोटा जल संकर भगवान पर चड़ाते हैं तो आपकी जित्ती भी समस्या हैं जित्ती भी प्रोब्लम से जित्ती भी जीवन में दुविधा हैं सब खत्म हो जाएगी बस आपको विश्वास करकर एक लोटा जल रोज चलाना है तो इस वोड़ा में हमने कोशिस तो कर तो इसको लाइक कर दे चैनल पर पहली बार आए हूँ तो इसको सब्सक्राइब कर दे ओम नभस्तिवाय जैसरी मांकाल